सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं की हिंदी व्याकरण की पाठ्य पुस्तक सरस हिंदी व्याकरण भाग नौ एवं दस की पृष्ठ संख्या 276 पर दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का अध्ययन करेंगे। यह कार्य आपको 19 अप्रैल 2021 को भेजा जा रहा है। यह आवाज़ कल्पना शर्मा की है। बच्चों, आप सभी अपनी अपनी व्याकरण की पुस्तक की पृष्ठ संख्या 276 निकाल लें। साथ ही व्याकरण की उत्तर पुस्तिका साथ लेकर बैठें। विषय का अध्ययन करते करते आपसे कुछ प्रश्न भी पूछे जाएँगे। उन प्रश्नों के उत्तर लिखने के लिए आपको तीन मिनट दिए जाएँगे। तीन मिनट के अंतर्गत ही आपको उन प्रश्नों के उत्तर लिखने होंगे। अतः आपका ध्यान इस विषय की ओर ही केंद्रित होना चाहिए। आशा करती हूँ कि आप अपनी अपनी पुस्तक एवं उत्तर पुस्तिका लेकर बैठ गए हैं और पढ़ने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। बच्चों, भाषा का सौंदर्य बढ़ाने और भाषा में संक्षिप्तता लाने के लिए हम अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करते हैं। इसी को अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है। इसके प्रयोग से कथन संक्षिप्त हो जाता है तथा भाषा का सौंदर्य भी बढ़ जाता है। इन्हें वाक्यांश बोधक शब्द या शब्द समूह के लिए एक शब्द भी कहा जाता है। आइए कुछ उदाहरणों द्वारा भी इसे समझने का प्रयास करते हैं। पहली उदाहरण है, क, जवाहरलाल नेहरू दूर की सोचने वाले थे। ख, जवाहरलाल नेहरू दूरदर्शी थे। दूसरी उदाहरण है, क, ताजमहल देखने लायक इमारत है। ख, ताजमहल दर्शनीय इमारत है। बच्चों, उपर्युक्त उदाहरणों में दो दो प्रकार के वाक्य लिखे हैं। दोनों का प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर किया जा सकता है। अर्थात दूर की सोचने वाले के स्थान पर दूरदर्शी तथा देखने लायक के स्थान पर दर्शनीय शब्द का प्रयोग किया जा सकता है। दूरदर्शी तथा दर्शनीय अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए गए एक एक शब्द हैं। अतः अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द के प्रयोग से भाषा में संक्षिप्तता एवं स्पष्टता आती है। इससे अभिव्यक्ति सौंदर्य बढ़ जाता है। हिंदी में कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए, वाक्यांशों के लिए एक शब्द का प्रयोग बहुउपयोगी होता है। बच्चों, अब आपकी पुस्तक की पृष्ठ संख्या 276 पर दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का अध्ययन करेंगे। कक्षा नौवीं में आपने अजय से निराधार तक स्मरण किए हैं। अब हम प्रत्यक्ष से आरंभ करेंगे। आपका ध्यान अपनी अपनी पुस्तक पर ही केंद्रित होना चाहिए। इनका आपने दो तीन बार पढ़कर ही अभ्यास करना है।
आँखों के आगे होने वाला। पहला वाक्यांश है आँखों के आगे होने वाला और इसके लिए एक शब्द है प्रत्यक्ष। दूसरा है आँखों के पीछे होने वाला। आँखों के पीछे होने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है परोक्ष। अगला शब्द है दोपहर से पूर्व का समय और इसके लिए एक शब्द है पूर्वाहन। प्रिय बोलने वाली स्त्री, प्रियंवदा। पंद्रह दिनों में एक बार होने वाला, पाक्षिक। तुरंत बुद्धि वाला, प्रत्युत्पन्नमति। पृथ्वी से निर्मित। पृथ्वी से निर्मित वाक्यांश के लिए एक शब्द है पार्थिव, जिसके आर पार देखा जा सके, पारदर्शी। मैं फिर से दोहरा रही हूँ, जिसके आर पार देखा जा सके, पारदर्शी। जिसे पिया जा सके, पेय। आगे है ऐतिहासिक युग के पहले का समय, प्रागैतिहासिक। पति द्वारा छोड़ी गई स्त्री, परित्यक्ता। उपकार के बदले उपकार, प्रत्युपकार। बहुत कुछ जानने वाला, बहुज्ञ। जब भूख लगी हो, बुभुक्षा। जिसकी अत्यधिक चर्चा हुई हो, जिसकी अत्यधिक चर्चा हुई हो के लिए एक शब्द है बहुचर्चित। जिसे बहुत सुना गया है, बहुश्रुत। जो पहले हो चुका है, भूतपूर्व। मांस खाने वाला मांसाहारी।
कम व्यय करने वाला मितव्ययी, थोड़ा अथवा कम भोजन करने वाला मिताहारी। बच्चों, अब मैं इनसे संबंधित आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी। प्रश्न सुनकर आप अपनी ऑडियो को तीन मिनट का विराम देकर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। प्रश्न एक, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से आप क्या समझते हैं? प्रश्न दो, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग क्यों किया जाता है? प्रश्न तीन, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। क, पंद्रह दिन में एक बार होने वाला। ख, जिसकी अत्यधिक चर्चा हुई हो। ग, जिसके आर पार देखा जा सके। बच्चों, उत्तर लिखने के लिए दी गई अवधि अब समाप्त हो चुकी है। आशा है कि आपने पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिख लिए होंगे। अब मैं आपको उन्हीं प्रश्नों के उत्तर बता रही हूँ, जो इस प्रकार हैं। उत्तर एक, अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के नाम से जाना जाता है। उत्तर दो, भाषा का सौंदर्य बढ़ाने एवं भाषा में संक्षिप्तता लाने के लिए हम अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करते हैं। उत्तर तीन, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द है क, पंद्रह दिन में एक बार होने वाला पाक्षिक। ख, जिसकी अत्यधिक चर्चा हुई हो, बहुचर्चित। ग, जिसके आर पार देखा जा सके, पारदर्शी।
बच्चों, अब हम आगे दिए गए वाक्यांश बोधक शब्दों का अध्ययन करेंगे। आपका ध्यान इसी प्रकार पुस्तक पर ही केंद्रित होना चाहिए। इन्हें आप मेरे पीछे ऊँचे स्वर में दोहराएँगे। मन को हरने वाला, मन को हरने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है मनोहर। इसी प्रकार अगला है मोक्ष की इच्छा रखने वाला और इसके लिए एक शब्द है मुमुक्षु। किसी मत के पीछे चलने वाला मतानुयायी, जिसकी इच्छाएँ बहुत ऊँची हों, महत्वाकांक्षी, जो हृदय को छू ले, जो हृदय को छू ले, इसके लिए एक शब्द है मर्म स्पर्शी। अगला है वीर पुत्र पैदा करने वाली, वीर प्रसू, जिसका वर्णन संभव नहीं, वर्णातीत, संतानहीन स्त्री, वंध्या, विश्वास करने योग्य, विश्वस्त, सौ अब्दों का समूह, शताब्दी, सभ्य पुरुषों का आचरण, शिष्टाचार, सबको समान देखने वाला, समदर्शी। आगे है एक से दूसरे को लगने वाला, संक्रामक, 25 वर्ष पूरे करने के उपलक्ष्य में होने वाला उत्सव और इसके लिए एक शब्द है स्वर्ण जयंती। आगे है 60 वर्ष पूरे करने के उपलक्ष्य में होने वाला उत्सव, हीरक जयंती, जिसमें उत्साह न रह गया हो। इसके लिए एक शब्द है हतोत्साही।
25 वर्ष पूरा करने के उपलक्ष्य में होने वाला उत्सव। इसके लिए एक शब्द है रजत जयंती। सो आगे है, जो अपने समय का ज्ञानी हो, युग दृष्टा, जो क्षमा करने के लिए प्रार्थना करे, क्षमा प्रार्थी। बच्चों, आज हमने प्रत्यक्ष से क्षमा प्रार्थी तक अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का अध्ययन कर लिया है। आशा करती हूँ कि आपने इन्हें ध्यान से सुना एवं समझा होगा। इन शब्दों को आप दो तीन बार अवश्य दोहराएँगे। अब मैं आपको गृह कार्य दे रही हूँ। इस कार्य को आप अपनी अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। गृह कार्य, सभी छात्र व्याकरण की पुस्तक की पृष्ठ संख्या 276 एवं 270 पर दिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द प्रत्यक्ष से क्षमा प्रार्थी तक दो तीन बार ऊँचे स्वर में दोहराएँगे एवं इन्हें अपनी अपनी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका में भी लिखेंगे। सभी छात्रों का इन्हें स्मरण करना भी आवश्यक है। धन्यवाद।